दोस्तो बिहार सरकार ने B.A.D. और D.A.D. मामलोग को लेके सुप्रीम कोर्ट में जो है SLP धार किया है और दोस्तो इस SLP में आप देखेंगे तो बहुत ही बड़ी अग्रिट निकल के आ रही है और दोस्तो यह SLP जो है 320 पनो का है और दोस्तो इसमें बिहार सरकार जो है कितना नुपसान होगा या वीड़ वालों को चांसे कितना है मिलने का 1-5 में मौका इन्सको भी हम लोग इस वीडियो के मारम से देखने वाले हैं तो वीडियो को आप पंदत जरूर देखे वीडियो सुकन से पहले हम आपसे छोटा सरे क्रेश्ट करना चाहूंगा कि आप अभी तक की शेनल पर नए है तो आप शेनल को सब्सक्राइब कर ले और वेल आइकोन को दवा दे ताकि ऐसा है लेटेश्ट वीडियो मिलता रहे चलिए शुरू करते हैं दोस्तों अगर आप इस पीडियो को देखेंगे तो यह पीडियो जो है टोटल जो है तीन सो बीस प सामने और यहां पर देखेंगे तो यह सभी जो है फॉर्मेट आपका दिया हुआ है अब इसमें नीची आएंगे तो कितने यहां पर जो केस है जिसका रिजल्ट आया है सब को मेंसन किया गया है यहां पर हम देखेंगे पॉइंट नमबर नो में तो यहां पर देखेंगे the final order या judgment date 22 September का जो judgment हुआ था पटना हाई कोट का जो बिहार सरगा के परक्ष में नहीं था उसके against में भी आपका याश का जो है डाल किया गया है और इसमें आपका case number भी mention किया गया है फिर आप देखिए कि especially petition along with appendix के साथ यहाँ पर किया गया है और इसका mention जो 4-21 में किया गया है page number आगे देखिए यहाँ पर आगे जब देखेंगे तो यहाँ पर आपका जो judgment था जो 25-21 का जो judgment था जो राजस्तान वाला मामला था जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था उसको भी यहाँ पर mention किया गया है उसके आगे जब देखेंगे तो जो टीटी संग वाला टीचर वाला संग और विहार सरकार के बीच जो मामला है जो case number जो हुआ है उसके बारे में भी mention है आगे देखेंगे तो जो भी order है जैसे पचासी तिरह एक order है जो चार सार जुलाई को आया था उसको भी डाला गया है यह चीज तो cases के पड़करिया होती है डालनी होती है लेकिन इसमें और भी विहार सरका अपना मजबूरती के साथ गई है दिखाने के लिए यह फर्क दिखाईए कि इसके ताथ यह चीज यह हो सकती है इसी दे इतना जो है पड़क्ष यहां पर रखा गया है सारी चीज़ी रखे गया है फिर से एक कॉपी आया था order 867-2030 को जो अंडेबर कोट के दवारा आया था उसको भी mention किया गया है और फिर एक 29-8 को जो है पटना कितना समय लगता है यह तो बात की बात है अब जब आगे देखेंगे तो इसमें आप देखेंगे कि 320 पेस तो बहुत काफी है लेकिन इसमें से जो main point है हम उसके उपर बात करेंगे ऐसे तो बहुत सारे चीज़े है इसमें जो आपके लिए काम की है लेकिन इसमें से कुछ ऐसी point है जिसको देख की आप यहाँ पर समझ सकते है कि फैसला किसके पक्ष में जा सकता है बिहार सरकार किसके लिए गई है देखेंगे आप इसको देखेंगे तो यहाँ मेन लाइन की बात करते है इस मेन लाइन के हम आपको हिंदी बताते है देखें इस मेन लाइन में यहाँ कहा गया है कि जो जज्जमेंट आया था बिहार सरकार का सुप्रीम कोट का जो 11 अगस्त को जज्जमेंट आया था उसी के संबन में यहाँ पर बिहार सरकार क्या कहती है आपना क्या फैक्तला सुनाती है आपहे या अपना क्या पक्त सी रखी है सुप्रिम कूट के सामने इसको आईए एक नजर देखते हैं यहां पर बिहार सरकार का कहना है कि यहां पर यह उलेखित करना अत्यन ताउशक है कि बिहार राज में प्रात्मिक विद्धाले के सिक्षकों सहित सिक्षकों की भरती के लिए परिक्षा आउजित करने की परकिरिया निर्ने और आदेस दिनांग 11-8-2013 के पाइथ होने के दिन ही पूरी हो चुकी थी याँ कि आप देखेंगे तो यहां पर बिहार सरकार का कहना है कि जब तक सुप्रियम कोड का फैसला आया था तो बिहार में जो प्रात्मिक सिक्षकों की भरती की परकिरिया चल रही है और यह पूरी परकिरा निर्मान जो है आपका 11-8 से पहले हो चुका था यह बिहार सरक पढ़ना चाहेंगे कि कह रहा है कि यहां पर उलेखिर करना आत्यां ताउशक है यहां पर यानि कि सरकार जोर्द रही है इस बात पर कि सुप्रीम कोर्ट इसको देखे कि बिहार राज में प्रात्मिक विद्याले के सिक्षकों सहीद सिक्षकों की भरती के लिए परिक्षा आ क्योंकि ऐसा तो है नहीं बिहार में क्योंकि आपको 24 परचीज अगर कोई याम भी हुआ था यह भी बात है लेकिन यह सुप्रीम कोट से बिहार सरकार चुपा रही है और यह बीएड वाले के पक्ष में जा रही है अब जो बीएड वे इस्टुमेंट हैंगे वह तो खुसी ह होंगे कि वह सरकार आपके लिए लग रही है लेकिन जो है डिलर वाले हैं वे काफ़ी निरासा होंगे क्योंकि सुप्रीम कोट का जज्जमेंट आने के बाद बिहार सरकार जो इस फ्रेक्ट को चुपा रही है यह तो पूरी तहीं के से गलत है इस मानमिये नियाले द्वार हार राज को कुल 7,70,513 जो है आवेधन प्राप्त हुए यहां पर आवेधन का हवाला भी देया गया है कि हमारे यहां 7,70,513 जो है आवेधन है उसमें से आवेधनों में से लगवा 3,86,000 जो है बीड़ वाले अभियर्तियों की है और योगता इस मन्ने नियाले द्वारा पाइत है यहां पिद्रह गया है वी देखिया तो 09,000 जो है जो हमारे यहां भी हो जाती है बीड अगर बाहर होता है तो फिर DL8 से हमारी सीटे जो है नहीं भर पाएगी और जो हमारी RT-Eक्ट का जो है उलंगन होगा और वही पर यह पर कहा गया है RT-Eक्ट के वारे में और सिख्चा के वहाँ पर RT-Eक्ट के दुखाई जो है दी गई है भी हासर कार के दुखाई कि देगा कि यहां पर यह उहले करना तन तौसक है कि बिहार राजमिय प्रात्मी भी डाले के सिक्षकों सहीद सिक्षकों की भरते के लिए परिक्षा आविजित करने की पूरी पड़किरिया निर्ण और आदेश दिनां के 118 2023 के पाइध होने के पहले ही पूरी हो चुकी थी यहां पर हवाला दिया गया है अब देखिए क्या निकल के आता है जज्जमेंट सुप्रेम कोर्से तो बात की बात है लेकि बिहार सरकार गई है तो अपना मजबूत पक्स लेके गई है 320 पेज का या S&P आप देखेंगे तो बहुत मायने रखता है और काफी मजबूत इसक अब देखिए जो जज्जमेंट निकल के आएगी उसको तो मानना पड़ेगा फिर से लेकिन अब कहीं ने कहीं बहाली आपकी फंस्तिकी भी नजर आ देगे अगर इतने सारे मामले हैं तो पता नहीं कि कब तक आपको सुनवाई होंगे इस चीज की बारे में आपको देखे